M A final मैं आज जो प्रैक्टिकल इंट्रोड्यूस करने जा रही हूँ वो है P G I memory scale ठीक है? इस P G I memory scale में टोटल दस सब टेस्ट हैं, ठीक है? और ये दस सब टेस्ट अलग अलग मेमोरी के टाइप्स को मेज़र करता है, जैसे remote memory, recent memory, mental balance, attention and concentrations, delayed recall, immediate recall, verbal retention for similar pair, verbal retention for dissimilar pair, visual retention and recognition. ठीक है, ये दस सब टेस्ट हैं हमारे P G I memory scale में। आपको ये प्रैक्टिकल उस सब्जेक्ट पे करना है जिसे आप अच्छे से जानते हैं, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसे आप जब पूछेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि जो सब्जेक्ट है वो सही जवाब दे रहा है कि नहीं दे रहा है। जैसे आपकी उम्र कितनी है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो सब्जेक्ट उम्र बता रहा है वो सही बता रहा है, तो आपको ऐसे सब्जेक्ट को लेना है इस प्रैक्टिकल में। तो इसमें देखिए जो पहला सब टेस्ट है वो है रिमोट मेमोरी। इसमें आपको सब्जेक्ट से इस तरह के क्वेश्चंस पूछने हैं, जैसे आपकी उम्र कितनी है, आपका जन्म कहाँ हुआ है, आपकी शादी कब हुई, आपने नौकरी या व्यवसाय करना कब से चालू किया, ठीक है। तो इस तरह से कुछ क्वेश्चंस हैं जिन्हें उनसे पूछना है और यहाँ पे अगर वो सही जवाब देता है तो सही का निशान लगा लेना है और कितने टाइम में देता है, it means कि उसको ये आंसर देने में कितना टाइम लगा। जैसे आपकी उम्र कितनी है तो बोलेगा कि बाईस साल, ठीक है, तो ये आंसर उसने कितने सेकंड में दिया, दो सेकंड, तीन सेकंड, चार सेकंड, जितने भी सेकंड में देगा आपको यहाँ पे उसके सेकंड लिख लेना है और आंसर सही है तो उस पर सही का निशान लगा देना है, ठीक है। इसी तरह आपको सारे क्वेश्चंस को पढ़ के सब्जेक्ट को सुनाना है और उसका रिस्पॉन्स अगर सही है, ठीक है, तो आपको यहाँ सही का निशान लगा लेना है और उसका टाइम नोट कर लेना है, ठीक है। दूसरा है रिसेंट मेमोरी। रिसेंट मेमोरी में भी आपको इसी तरह के क्वेश्चन पूछना है, जैसे कल आपने रात में खाने में क्या खाया, ठीक है, सब्जेक्ट बोला जैसे मटर पनीर खाई, तो आपको पता होना चाहिए कि सब्जेक्ट सही बोल रहा है या रॉन्ग बोल रहा है। तो ऐसे क्या पता चलेगा जब सब्जेक्ट को आप जानते होंगे, आपको पता है कि सब्जेक्ट ने रात में क्या खाया। जैसे अगर आप अपने भाई बहन के ऊपर करते हैं तो उसको पता है कि आपको पता है कि वो रात में क्या खाया है, तो ऐसे सब्जेक्ट को आप इसको इस सब प्रैक्टिकल में लीजिएगा ताकि आप आंसर को सही और रॉन्ग टिक कर सकें। तो जा तो जो भी वो आंसर देगा वहाँ पे आपको सही का निशान लगाना है और टाइम आपको यहाँ पे नोट कर लेना है। तीसरा है मेंटल बैलेंस। मेंटल बैलेंस में आपको ए बी सी से जेड तक उसको अल्फ़ाबेट बुलवाने हैं, ठीक है? और ये अल्फ़ाबेट उसको बुलवाने हैं और देखना है कि वो कितने टाइम पर वो पूरे ए से लेके जेड तक अल्फ़ाबेट बोल लेता है। तो वो टाइम यहाँ पे नोट कर लेना है। बारह सेकेंड, दस सेकेंड, कितना भी वो ले रहा है टाइम, उसको यहाँ पे आपको नोट कर लेना है। उसके बाद है बीस से ज़ीरो तक की उल्टी गिनती, ठीक, इसमें भी वो आपको कराना है और जो भी वो टाइम लेगा आप मोबाइल पे स्टॉप वॉच लगा लीजिएगा। जैसे ही उसकी उल्टी गिनती ख़त्म होती है आप तुरंत यहाँ पर स्टॉप वॉच दबाकर यहाँ पर उसके टाइम लिख लेना है। फिर है चालीस में से तीन घटाते हुए उल्टी गिनती, इसमें भी आपको उसको जब देना है तो स्टॉप वॉच स्टार्ट करना है और फिर जितने में जितने टाइम में वो गिनती कर लेता है आपको स्टॉप वॉच बंद कर देना है और यहाँ पे टाइम आपको नोट कर लेना है। ये है fourth sub test attention and concentration से रिलेटेड है। इसमें आपको क्या करना है, सब्जेक्ट के सामने ये अंक बोलने हैं और अंक वो दोहराएगा। पहले आपको ये बोलने हैं, उसके बाद आपको ये बोलने हैं। पहले आप जैसे बोलेंगे पाँच सात तीन तो वो दोहराएगा पाँच सात तीन। अगर वो दोहरा लेता है तो सही का निशान लगा लेना है। उसके बाद फिर आपको ये दो बोलना है, फिर आपको ये बोलना है, फिर ये बोलना है, फिर ये बोलना है। इसी तरह आपको बोलते जाना है। अगर वो दोहरा लेता है तो ठीक है, नहीं बोलता है तो वहाँ पर क्रॉस का निशान लगा दीजिएगा। उसी तरह आपको ये वाला भी करना है, चार एक सात बोला आपने, फिर वो भी बोलेगा चार एक सात। फिर आपने बोला छः एक पाँच आठ, तो उसने बोला छः एक पाँच आठ। इसी तरह आगे आपको बढ़ते जाना है और सब्जेक्ट सुनेगा और वो उसी क्रम में दोहराएगा। अगर दोहरा लेता है तो सही का निशान और नहीं दोहरा पाता है तो आपको क्रॉस का निशान लगा देना है, ठीक है। उसके बाद इसी का पार्ट टू है। इसमें आपको क्या करना है कि सब्जेक्ट को जिस क्रम में आप बोलेंगे सब्जेक्ट उसके विपरीत क्रम में आपको वो अंक बोल के बताएगा। जैसे अगर आपने बोला आठ पाँच तो वो बोलेगा पाँच आठ, ठीक। आपने बोला चार तीन सात, वो बोलेगा सात तीन चार। तो इसको विपरीत क्रम में आपके सब्जेक्ट को रिकॉल करना है, ठीक है। अगर वो कर लेता है तो सही का निशान, अगर नहीं कर पाता है तो रॉन्ग का निशान आपको लगा लेना है, ठीक है। इसी तरह पहले आप ये पूछेंगे, ये पूछने के बाद फिर आप इसको पूछेंगे। Sub test five delay recall. Delay recall मतलब इसमें आपको सब्जेक्ट के सामने ये पांच जो शब्द लिखे हुए हैं उसको एक एक सेकंड के लिए सब्जेक्ट के सामने पढ़ना है। जैसे छाता, फूल, घड़ी, तस्वीर, पेंसिल। जब आप ये क्वेश्चन are उसके सामने रखेंगे तो ये क्वेश्चन are उसको सब्जेक्ट को नहीं देना है, ये क्वेश्चन are आपको अपने पास ही रखना है, ठीक है। और आपको सब्जेक्ट को सामने बैठाना है, उसके सामने इसमें आप कुछ भी काम नहीं करेंगे, आपको सब्जेक्ट से रिस्पॉन्स लेके इसमें फिल करना होता है, ठीक है। तो जब सब्जेक्ट सामने बैठा रहेगा तो आप उसको बोलेंगे कि मैं आपको एक एक सेकंड के लिए कुछ शब्द बोल रहा हूँ, ठीक है, आप उसको ध्यान से सुनिए। जैसे आप बोलेंगे छाता, फूल, घड़ी, तस्वीर, पेंसिल, इस तरह से आपने उसको बोला। उसके बाद दो मिनट होने के बाद उस जो आपने ये पाँच वर्ड बोले हैं उसको आपको रिकॉल कराना है दो मिनट बाद, इसलिए इसको डिले रिकॉल बोलते हैं, यानी कि तुरंत नहीं पूछना है, दो मिनट बाद पूछना है। उसी तरह फिर आप ये पाँच वर्ड बोलेंगे, उसके बाद फिर दो मिनट बाद इन पाँच वर्ड को भी आप उससे पूछेंगे। अगर वो सही रिकॉल कर लेता है तो सही का निशान लगा लेना है, अगर नहीं रिकॉल कर पाता है तो उस वहाँ पे आपको क्रॉस का निशान लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद आता है sub test six. Sub test immediate recall है, it means कि इसमें आपको जैसे आप बताएँगे वैसे ही तुरंत आप उससे रिकॉल भी करा लेंगे। इसमें वाक्य है और ये वाक्य के बीच में देखिए कॉमा लगा हुआ है, ठीक है, यानी इसमें तीन वाक्य है। राम कुर्सी से उठा, दरवाज़ा खोला और बाजार चला गया, ठीक है। तो जब आप इस वाक्य को इसी तरह पढ़ के आप सब्जेक्ट को सुनाएँगे और सब्जेक्ट तुरंत इसका रिकॉल करेगा, ठीक है। जो, जो भी वाक्य, जैसे राम कुर्सी से उठा, उसने सही बोला है तो आप टिक लगा लेंगे। फिर अगर दूसरा वाक्य उसने दरवाज़ा खोला भी सही बोला है तो भी आप टिक लगा लेंगे, और बाजार चला गया ये भी ठीक बोला है तो आप टिक लगा लेंगे। लेकिन अगर मान लीजिए इन तीन वाक्यों में से वो कोई वाक्य नहीं बोल पाता है तो उस वाक्य को आप क्रॉस का निशान लगा देंगे, ठीक है। इसी तरह आप बोलेंगे रोगी को मेज पर लिटाया, उसका, उसको देखा, दवा लिखी और कल आने के लिए कहा। इसमें चार वाक्य हैं, तो चार वाक्य के लिए भी आपको सब्जेक्ट को तुरंत बोलना है, उससे तुरंत पूछना है कि मैंने कौन क्या बोला है, और सब्जेक्ट जितने वाक्य सही बोलता है उतने उतने वाक्यों पे आप टिक लगा लीजिएगा, और जो वाक्य नहीं बोल पाता है उसको क्रॉस लगा दीजिएगा। इसमें भी देखिए कॉमा लगा हुआ है यहाँ पे, यानी ये यहाँ से लेके लिटाया तक एक वाक्य है, उसको देखा दूसरा वाक्य है, दवा लिखी तीसरा वाक्य है, और कल आने के लिए कहा ये चौथा वाक्य है, ठीक है। तो जितने वाक्य वो बोल पाता है उसके लिए आपको सही का निशान लगाना है, जो नहीं बोल पाता है उसको गलत कर देना है, रॉन्ग का निशान लगाना है। अब ये सेंटेंस देखिए, मोहन के घर पानी नहीं था, एक वाक्य, उसने बाल्टी उठाई दूसरा वाक्य, बाजार के नल पर गया तीसरा वाक्य, पानी भरा चौथा वाक्य, और वापस लौट आया पांचवा वाक्य। यानी इसमें पाँच वाक्य है, तीन वाक्य, चार वाक्य, पाँच वाक्य। तो ये क्या पाँचों वाक्य आपका सब्जेक्ट रिकॉल कर पा रहा है? तुरंत इमीडिएट आपने उसको सुनाया और आपने तुरंत उससे पूछा, पूरा वाक्य सुनाना है।
ठीक है, मोहन के घर पानी नहीं था, उसने बाल्टी उठाई, बाजार के नल पर गया, पानी भरा और वापस लौट आया। इस तरह से वाक्य आपको पूरा बोल के बताना है और उससे तुरंत इमीडिएट पूछना है कि अब वाक्य को आप दोहराइए। इसमें उसको कोई भी रेस्ट नहीं देना है। लेकिन डिले रिकॉल में था कि आपको फाइव आइटम्स पढ़ने हैं एक एक सेकंड के लिए और उसको फिर दो मिनट बाद उससे रिकॉल कराना है, ठीक है, कि वो कितना फॉरगेटिंग करता है, कितने देर तक वो दो मिनट में कितने शब्द को भूल जाता है या उसको नहीं भूलता या याद रहता है, इसको देखने के लिए डिले रिकॉल है और ये इमीडिएट रिकॉल है, ठीक है। सब टेस्ट, इसमें क्या करना है आपको verbal repetition for similar pair. इसमें आपको दो दो सेकंड के लिए पेयर को पढ़ना है और दो एक पढ़ने के बाद दूसरे के बीच में पाँच सेकंड का गैप होना चाहिए, ठीक है। जैसे पेड़, फूल, मीठा, नमकीन, फिर पाँच सेकंड का गैप, आदमी, औरत, पाँच सेकंड का गैप, दिन, रात, दो सेकंड में बोला, फिर पाँच सेकंड का गैप देना है, फिर दूसरा बोलना है, काला, सफ़ेद। इस तरह से आपको पेयर बताना है, ठीक है। उसके बाद आपको एक पेयर पूछना है और दूसरे का उसको बताना है कि इसका पेयर का दूसरा पेयर क्या है। जैसे आपने पूछा उससे पेड़, तो उसने बोला फूल, तो ये सही हो गया। आपने पूछा मीठा, उसने बोला नमकीन, तो सही हो गया, ठीक है। यानी पहले आपको पेयर, आपको सब्जेक्ट को सुनाना है, जैसे पेड़, फूल, मीठा, नमकीन, आदमी, औरत, दिन, रात, काला, सफ़ेद। लेकिन टाइम का ध्यान रखिएगा, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, ठीक है। तो टाइम का आपको ध्यान रखना है कि कितने स्पीड में बोलना है और कितने गैप के बाद आपको दो सेकंड में ये दोनों बोल देने हैं और लेकिन पाँच सेकंड के बाद दूसरा आइटम बनना है फिर दो सेकंड के लिए। तो ये टाइम का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अगर उसके बाद फिर जब आप रिकॉल कराते हैं तो आपको एक पूछना है पेड़ और वो दूसरा बताएगा फूल। अगर सही बता देता है तो सही, और नहीं बता पाता है तो यहाँ पे आप रॉन्ग का निशान लगा लीजिएगा। उसके बाद आता है सब टेस्ट एट। एट में क्या करना है आपको verbal repetition for dissimilar pair. ये भी इसी तरह है, लेकिन जो पेयर है वो डिसिमिलर हैं। जैसे देखिए मेज का क्या है, काला, पेड़ का क्या है, ऊंचा, लैंप का क्या है, खुरदरा, बच्चा का क्या है, कड़वा, सपना का क्या है, गहरा। तो देखिए जो पेयर बने हैं वो डिसिमिलर है, ठीक है। तो डिसिमिलर होने के कारण जो सब्जेक्ट है, जब आप उसको आ, बोल के उसके सामने रखेंगे, इसमें भी टाइमिंग सेम होगी, यानी कि आपको दस, दो सेकंड के लिए ये दोनों बोलने हैं, मेज और काला दो सेकंड में बोलना है, एक सेकंड में ये, एक सेकंड में ये। लेकिन इसके बाद जब आप ये बोलेंगे, ये दोनों पेयर बोलेंगे, तो इसको बोलने में आपको पाँच मिनट का गैप होना चाहिए, ठीक। फिर आप इसको बोलेंगे पेड़ एक सेकंड में, दूसरा बोलेंगे ऊंचा, तो पेड़ और ऊंचा दो सेकंड में बोलना है। फिर इसके बाद पाँच सेकंड का गैप होना चाहिए, ठीक, जैसे आप पहले वाले में यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस में लिखे हुए हैं। लेकिन इसमें क्या होगा कि डिसिमिलर पेयर है तो सब्जेक्ट एक बार में सही पेयर नहीं बता पाएगा, ठीक है। तो आपको उसके सामने तीन प्रयास देने होंगे, लेकिन तीन प्रयास में जो ये शब्द हैं ये एक सीरियल में नहीं बोले जाएंगे। जैसे अगर आप पहले प्रयास में चौथे नंबर को पहले बोलेंगे, पहले नंबर पे बोलेंगे, चौथा नंबर पे पहले नंबर, it means कि आपने डाला इसको पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो चौथे नंबर पे क्या आया, बच्चा। तो बच्चा कड़वा का जो पेयर है वो फर्स्ट बोला जाएगा। सेकंड नंबर पे आप सेकंड पेयर बोलेंगे, पेड़ ऊंचा। तीसरे नंबर पे आप पहला नंबर बोलेंगे, मेज काला। तीसरे नंबर, चौथे नंबर पे आप तीसरा वाला बोलेंगे, यानी ये लैम्प खुरदरा। और पांचवें नंबर पे आप पांचवा बोलेंगे, सपना गहरा। तो पहले इसमें तीन प्रयास कराने हैं, एक दो तीन, लेकिन जो बोलने का क्रम होगा वो हर बार परिवर्तित होगा। आपने जब पहले पहले प्रयास में चौथा नंबर बोला है तो आप जब दूसरा प्रयास देंगे उसको करने के लिए तो आप चौथा वाला ही नहीं बोलेंगे, बच्चा कड़वा नहीं बोलेंगे, आप दूसरा नंबर वाला बोलेंगे, पेड़ ऊंचा, ठीक। उसी तरह जब तीसरा प्रयास देंगे तो आप बताएंगे पहला नंबर, यानी कि मेज काला। तो ये जो है ये तीन प्रयास देने हैं, लेकिन तीनों प्रयास में जो क्रम होगा इसको बोलने का वो इस तरह से होगा, ठीक है। और हर प्रयास में आपको टिक का निशान लगा लेना है। जैसे आपने पहले पढ़ के दिखा दिया उसको कि मेज, ठीक है, पहले आपने ये दिया उसको और फिर उसने रिकॉल किया। पहले आपने चार चौथा नंबर बोला, बच्चा कड़वा, पेड़ ऊंचा, मेज काला, लैम्प खुरदरा और सपना गहरा। इस तरह से आपने उसको बोल कर सुनाया। उसके बाद जब आप वहाँ पे आप दोबारा रिकॉल करते समय भी इसी क्रम में उससे पूछेंगे कि आप बताइए बच्चा, बच्चे का क्या होगा, तो बच्चे का वो बताएगा कड़वा। तो अगर वो सही बताता है यहाँ तो सही का निशान लगा दीजिएगा। फिर दूसरे नंबर पे आपने क्या पूछा है, पेड़, तो पूछिएगा पेड़, पेड़ का बताइए, पेड़ क्या बताया हमने, तो वो बताएगा ऊंचा, तो आप बताइएगा ऊंचा, तो सही लगा दीजिएगा। देखिए मान लीजिए पेड़ का ऊंचा वो नहीं बता पाता है तो यहाँ पे क्रॉस का निशान लग जाएगा, ठीक। इसी तरह मान लीजिए फिर आपको क्या वन नंबर पूछना है, वन नंबर पे क्या है, मेज का बताइए, तो बोलेगा काला, अगर नहीं बता पाता है तो क्रॉस, ठीक। उसके बाद तीसरा नंबर आपने बोला था लैम्प, तो नहीं बता पाता है तो क्रॉस।
उसके बाद पांचवा नंबर सपना नहीं बता पाता है तो क्रॉस। फिर आप उसको ये ट्रायल देंगे। इसमें आपको पूछ, पहले पूछना है, दो नंबर बताना है आपको। दो नंबर में फिर आपको उसको पढ़ के बताना होगा इस क्रम में, ठीक है। पेड़ का ऊंचा, मेज का काला, सपना का गहरा, बच्चा का कड़वा, लैंप का खुरदरा। फिर आप उसको ऐसे इस क्रम में बताएंगे पढ़कर, फिर आप उससे पूछेंगे इसी क्रम में। दूसरा नंबर पहला पूछा था पेड़ का बताओ, तो बताएगा नहीं बता पाता है तो क्रॉस का निशान, और बता देता है तो सही का निशान। फिर आपने क्या पूछा था मेज, फिर उससे पूछेगा मेज का क्या होगा, तो बताएगा काला, बता देता है तो ठीक है, सही का निशान, नहीं बता पाता है तो। इसी तरह आपको फिर उसको तीसरा प्रयास देना होगा। तीसरे प्रयास में आपको इस क्रम में सब्जेक्ट के सामने पेयर को प्रस्तुत करना है। जैसे पहला है, पहला है मेज काला, पांचवा क्या है सपना गहरा, लैम्प खुरदरा, पेड़ ऊंचा। इस तरह से आपको तीसरे प्रयास में भी इसी क्रम में बोलना है और इसी क्रम में वापस से सब्जेक्ट को एक एक पूछना है। आप पूछेंगे मेज बताइए, पेड़ बता देता है तो सही, नहीं बताता है तो क्रॉस। फिर पांचवा पूछेंगे सपना बताइए, सपना का बता देता है तो ठीक, नहीं बताता तो क्रॉस। फिर आपने तीसरा पूछा था लैम्प का बताइए खुरदरा, लैम्प का बताइए तो बताएगा खुरदरा, नहीं बताता पाता है तो क्रॉस का निशान, बता लेता है तो देख। इस तरह से आपको तीन प्रयास देने हैं, लेकिन तीनों प्रयास में जो ये पेयर प्रस्तुत करने का जो क्रम है वो अलग-अलग रहेगा। और फिर इसी क्रम में आपको एक पेयर बताकर दूसरे पेयर के बारे में उसको रिटेंशन कराना होगा, ठीक है। ये आती है नौवें सब टेस्ट की, ठीक है। नौवां और दसवें में आपको सब्जेक्ट के सामने कुछ कार्ड्स दिखाने हैं, ठीक है। तो अभी हम डिस्कस करते हैं नाइन्थ सब टेस्ट के बारे में। ये है विजुअल रिटेंशन, ठीक है, यानी कि वो विजुअल रिटेंशन कितना कर सकता है आपका सब्जेक्ट, इसके बारे में आपको इस टेस्ट से पता चलेगा। इसमें देखिए इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं कि इसमें आपको एक एक करके कार्ड्स दिखाने हैं और कितने देर तक दिखाने हैं, पंद्रह सेकंड के लिए कार्ड दिखाने हैं, ठीक है। पंद्रह सेकंड के कार्ड दिखाने के बाद फिर आप जो कार्ड उसे दिखाएंगे वो कार्ड्स जो भी उस कार्ड्स में बना होगा उस कार्ड्स को वो तीस सेकंड में ड्रॉ करेगा। आप उसको कागज़ पेंसिल दे देंगे और जो चित्र आप उसको दिखाएंगे वो पंद्रह सेकंड के लिए दिखाना है और तीस सेकंड उसको देना है वो जो चित्र में बना हुआ डायग्राम है उसको ड्रॉ करने के लिए, ठीक है।
ये वो डायग्राम है। देखिए diagram one two three four और फाइव, ठीक है। ये डायग्राम आपको एक एक करके सब्जेक्ट को दिखाना होगा। कितने सेकंड के लिए? पंद्रह सेकंड के लिए। पंद्रह सेकंड के लिए आपको दिखाना है और तीस सेकंड देना है उसको, इसको कागज़ पे ड्रॉ करने के लिए, ठीक है। इस तरह करके आप हर कार्ड्स को पंद्रह पंद्रह सेकंड के लिए सब्जेक्ट के सामने शो करेंगे और फिर पंद्रह सेकंड बाद कार्ड उठा लेंगे और फिर उसको कागज़ पे ड्रॉ करने को बोलेंगे। तीस सेकंड बाद आप स्टॉप बोलेंगे और कागज़ उससे जिस पे वो ड्रॉ किया रहेगा वो कागज़ आप उससे ले लेंगे। इसी तरह फिर आप उसको दूसरा कार्ड दिखाएंगे, फिर पंद्रह सेकंड देंगे और तीस सेकंड देंगे उसको ड्रॉ करने के लिए। इसी तरह आपको एक से लेकर पाँच तक ये डायग्राम दिखाने हैं और उसको बनवाना। अब है लास्ट सब टेस्ट जिसे कहते हैं रिकग्निशन, ठीक है। रिकग्निशन में क्या करना है कि आपको इसमें दो कार्ड दिखाने हैं। पहला कार्ड जो रहेगा उसमें कुछ चीज़ें बनी रहेंगी, उसको तीस सेकंड तक सब्जेक्ट को दिखाना है, ठीक है। फिर कुछ देर बाद यानी दो मिनट बाद आप उसको दूसरा कार्ड दिखाएंगे और कहेंगे कि जो चीज़ें पहले कार्ड में बनी हुई थी उसकी पहचान करें, ठीक है। और वो जितने नाम बताता है कि इस दूसरे कार्ड में पहले वाले कार्ड्स की ये ये चित्र हैं, उन नाम को आप यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो आइटम्स बने होते हैं वो आप सेम चीज़ वो ना बोलकर वो उससे मिलता जुलता भी शब्द बोल जैसे जैसे लॉक बना है पिक्चर में, ठीक है, तो वो लॉक को ताला बोल सकता है, ताला चाबी बोल सकता है या ताज़ा बोल सकता है। तो ये कुछ इस तरह के वर्ड्स, सिमिलर वर्ड्स दिए हुए हैं। अगर वो लॉक को लॉक बोलता है, ठीक है, तो आपको उसको स्कोरिंग करनी होगी वन। अगर वो लॉक से मिलता जुलता आइटम्स वर्ड्स यूज़ करता है तो आपको उसके लिए हाफ मार्क्स देने होंगे, ठीक है। तो जो स्कोरिंग है वो सबकी स्कोरिंग अलग अलग है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी आपको। फिर चित्र है दसवें सब टेस्ट का, वो कुछ ऐसा है जो देखिए इस तरह से है। तो पिक्चर दिखाई दे रहा है, उसमें वन और टू लिखा हुआ है। जो पहली पिक्चर है उसमें दस आइटम्स है, तो पहले आपको ये चित्र दिखानी है तीस सेकंड के लिए सब्जेक्ट को। उसके बाद जब तीस सेकंड हो जाएंगे तो दो मिनट बाद, दो मिनट का गैप देना है और दो मिनट बाद आपको दूसरी पिक्चर दिखानी है जिसमें ट्वेंटी पिक्चर्स हैं, और उसको बोलना है कि जो आपने पहली देखी है पिक्चर उसमें आइटम अगर आपको दिखाई दे रहा है तो आप उसका नाम बताइए। आप उसको ये मत बताइएगा कि पहली पिक्चर में कितने आइटम्स थे, ठीक है। बस आपको उसकी पहचान करवानी है दूसरे कार्ड में। तो इस फ़िलहाल आपको ये टेन सब टेस्ट जो है वो आप कर लीजिए।